कि इसके लिए दुरभाग यहां की मीडिया ने वह बात नहीं खोली यहांकी जंशीं यहां की सुरच्छा आजेंसिश नहीं खूल पाई और यहां से खुली फ्रांस की मीडिया है उसने इस बात को 아ổ प्रांस की सरकार ने इस बात की पुष्टी की है कि यह गोटाला हुआ है और वहां से रोकरेज के रूप में दलाली के रूप में यह एमाउंट यहां दी गई है तो अब मैं सवाल यह करना चाह रहा हूं कि यहां की मीडिया अब इस पर क्या कहेगी अब हमारे प्रदान मंत् कॉंग्रेश के नेताओं पर विपक्ष के नेता सवाल कर रहे थे तो उन पर यह कह रहे थे प्रदान मंत्री को जो है उल्यलूल वक रहे तो उनका क्या कहना उनके सबके मुह में दई जमी पड़ी है इस समय यह सरकार ऐसी है सरकार है अब यह देख लीजिए जो राफेल की का सौधा हुआ था पिछली सरकार में 2014 से पहले तो वह 571 करोड रुपए का एक राफेल था और इस सरकार ने उसको तीन गुने से जादे दाम में खरीदा सत्रे सो करोड रुपए में खरीदा है तो अब आप समझ ली और वो सौधा किस से हुआ था एचे एल कंपनी से हुआ था जो इस देश की नंबर एक सुरच्छा मामलों की विसेशक के कंपनी है उससे यह सौधा खतम करके किसे दिया गया इनके जो व्यापारी मित्रें उनक करोडों रुपए के सरकारी करये में थे उनकी कंपनीज़े में चल रही थी तो उनकी कंपनी説्स कराने के लिए जो इनको 2024 दोहजार चोदे में मोधी के लिए काम करूंगा तो यह देश के लिए काम नहीं कर रहे हैं यह सिर्फ और सिर्फ ब्यापारियों के लिए काम कर रहे हैं और यह सिर्फ और सिर्फ RSS के लिए काम कर रहे हैं और यह देश को कमजोर करने के लिए काम कर रहे हैं यह देश के आम आदमी के साथ दोखा कर रह है यह देश के किसान के साथ दोखा कर रहे हैं आज देखिए जो अभी नक्सलियों का अमला हुआ था दो दिन पहले तो उसमें आज बीजेपी के दो नेताओं की पुष्टी होई है और वह फुष्टी इसलिए उपाई क्योंकि वहां पेat 36 घड़ में बी-जेपी की सरकार नहीं है वहां की सरकार है तो वहां की पुलिस ने दो ओनी चाहुत को पकड़ा आ इस पर दान अमंतरी जी और ग्रहमंत्री जी क्या कहेंगे और राजस्थान में भी उस दिन जो हमारे किसान नेता टिकेट साथ पे अमला किया था तो भूझ बीजेपी के जो एक चात्र परिसाथ है अखेलवारती विद्यारती परिसाथ तो उसके नेता थे और उसमें भी डायरेक्ट बता रहें बड़े बड़े विदायकों और सांसदों का इन्वालमेंट है तो इस समय बीजेपी देश के लिए काम नहीं कर रही है देश की जनता के लिए काम नहीं कर रही है इस समय यह लोग क्या काम कर रहे हैं यह देश को लूटने के लिए काम कर रहे हैं यह देश की एकता खंटदा को छीड़ छीड़ करने के लिए काम कर रहे हैं इस समय किसान इनके गले की फास बना हुआ है तो किसानों का अंदोलन कैसे कमजोर हो उसकी तरफ इनका द्यान है इनका सारा द्यान इस समय बंगाल एलेक्शन पर है कि कैसे भी जैसे पुलवामा में इनों ने किया था वैसे ही अब ये नक्सली हमले की आड़ में बंगाल में सानबूती के रूप में बोट लेने का काम कर रहे हैं लेकिन अब इनकी चाल नहीं चलेगी क्योंकि देश की जनता समझ रही है इनकी नीतियां कि जब जब चुनाव आता है तभी इस तरह के अमले क्यों होते हैं और जब अमले को सोने का बंगाल बना देंगे सौनार बंगाल बना देंगे अरी में इस प्रस्ण में थाफटता भूए बहूत जिंद लगा हुए यूपी में योगी जी क्या कर रहे हैं योगी में जी तो बिलकुल बोल रहे हैं वेडिया नहीं और दलाली खा रखी इससे पहले कि एक नेता के साथ नेता के मूह में नहीं तो उनके मुह में माईक ढाल दिया, तो जो इनके जो गाड होते हैं, तो उन्होंने को मीडिया वालों को फीछे दकेल दिया तो उस वीडियो को तो इन्होंने खूब दिखाया यह का कि साथ पत्रकारों के साथ बद्तमी जब कि उसका कोई साच्छे नहीं था इसका साफ साक्ष है जो एक योगी मुख्यमंत्री जैसे पदपे आसीन और जी कहते हैं योगी है सादू है उसके मुझ से इस तरह का जो अपमान जनक सब्द निकल रहा है इस पे ना तो मीडिया कर्मी कुछ बोल रहे हैं ना सरकार उसके उपर पोस्कों की तरह कानून लगा हुआ है उसको जेल में होना चाहिए था वह सफाई दे रहा है कि यह वीडियो के जो लास्ट के पांस सेकेंड है वह एडिटेट से हैं अगर वह एडिटेड वीडियो होता तो अब तक यह बीजेपी वाले सोशल मीडिया पर जिस पैसा नहीं मिलना था पैसा योगी से मिलना है मीडिया जो लोकतंत्र का एक समय सबसे मजबूत इस्तम माना जाता था वह इस समय अपनी जमीर को मारके हिए मीडिया ने पत्रकार ता के मुख्य को जाते नेता नेता नहीं कुछ नेटा जो इस समय सत्ता के के लिए इस तरीके से वियंग्यात्मक्त बासा का इस्तमाल कर रहे हैं चाहे वह ध्रह मंत्रीजी इसे संपरदायक बासड मैं यहीं ग्यां दिया जाता है कि आप अपमान जनक सब्द बोले क्योंकि इन्हें सब्विता नहीं इनके देखो ऐसा है इनका परिवार तो है नहीं जो यह परिवार के इसाफ से मानमर्यादा से बात करें इनको वही चीजें सिखाई जाती है कि देश को तोड़ो बत्तमीजी से बात करो देश को ऊंच कर रहे हैं हम राश्टेट में काम कर रहे हैं लेकिन करनी इनकी अलग है अब वो करनी अलग है तो दीरे-दीरे जनता को समझ में आ रही है शुरू में तो जनता इनके चक्कर में फस गई कि किसानों की आई डवल कर देंगे रोजगार देंगे महंगाई कम कर देंगे ब्रस पश्चिम मंगाल में तो आप देखी लो ना EVM में कैसी कैसी एर फेर हो रही है जहां जिस बूत पे 90 बोट होने चाहिए उस EVM में 171 बोट निकल रहे हैं यह EVM को हैक कर रहे हैं यह सरकारी तंत्र का दुरुपयोग कर रहे हैं तो पूरी मीडिया अल्ला काट रही है लेकिन सकी है मीडिया एक पक्ष की बात क्योंत दखा रही है मीडिया को अगर कोई बी चीज दिखानी तो दोनों पक्षक को लेके चलना चाहिए तो यह जमाता समझे जनता कि समझ नहीं आ रहे है को जनता का मूड बदल रहा आ और जनता वोट के जरिये उसको जवाब देगी और किसान आंदोलन अगर आपको लगता है कि बंगाल में ये एरफेर करके वहां कैसे भी सामदाम दंडवे नीती करके वहां सत्ता आप में काविज हो जाएंगे और आंदोलन कमजोर हो जाएगा तो ये उनकी गलत फहमी है ये आं अंदोलन अप जन जन तक पहुंच गया इया अंदोलन अप मजबूत हो रहा है और और यही कारण है सत्ता पक्षिस समय पूरी तरीके से गबराया हुआ है और काहराना तरीके से हमारे किसान नेताओं को जान से मारने की दमकी दे रहा है और हमारे किसान नेताओं पर हमले करवा रहा है ये इनकी मंसा को जायर कर रहा है कि ये अंदर से कितने बहवीत हैं और हो सकता है कि बंगा जब तक सत्ता नहीं बदल जाती है सत्ता और हमारा जो संकल्प है संकल्प हमारा यही है कि हम सत्ता को इस बार बदल के ही मानेंगे चाहे हमें 2024 तक रुकना पड़े